आप सभी दर्शकों का आज के इस दूरदर्शन के होली के विशिस कमिसम्मेलन में स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ हसी ठीठोली संगसंग होना चाहिए धोलक मजीरा मरदंग होना चाहिए बेसन पकोडे में भंग होना चाहिए देखने वाला भी दंग होना चाहिए हर चेहरे पे रंग होना चाहिए खुशियों का मौसम है खुशिया मनाओ पर होली मनाने का धंग होना चाहिए बोली मनाने का धंग होना चाहिए आईए अपने कवियों से आपका मैं परिशे करा दू मेरे सबसे दाई तरफ में बैठे हैं भाई कौसल साहू लक्ष जो की कवर्दा से हमारे बीच में आये हुए है और बहुत अच्छी कविताये पढ़ते हैं व्यंग भी पढ़ते हैं एक तरह से आप कह सकते हैं कि ये छोटा पैक है जो इसमें सब चीज उपलब्द है आईए अब मैं अपने बाई तरफ आता हूँ यहाँ पे ठीक बाई तरफ बैठे हुए हैं मुस्करा आता हुए चेहरा अंदर से पता नहीं क्या-क्या सोच रहे हैं भाई राजेज जैन राही जी हम उनका आज के स्कारिक्यम में स्वागत करते हैं और मेरे बिल्कुल बाई तरफ में भाई तारिक साहिल जी जो की राजनान गाउसे हमारे बीच में पजा रहे हैं चलिए कारिक्यम की सुरुवात करते हैं पहले कभी की रूप में भाई कौसल साहूल लक्ष जी को आमंतरित करता हूँ वे आए और काभ ये पाठ करें हमारे बीच में आई जोसे हो लिज्वात करते हैं जोसरे हो लिज्वात करते हैं अहाँ, अहाँ अवे खर आखरी डाण है वाँ, वाँ वाँ, वाँ, वाँ वाँ, वाँ वाँ, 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 वाँ में होली हो थे दिवारी हो थे तो बड़ा मया के साथ महतारी हमर्वत ठेठरी खुर्मी बना थे वही भावनाला होली के रंग में जोड़ के आप तक प्रस्तूत करें सागत है सागत है भाई महतारी जब मयासान के ठेठरी खुर्मी बनाए, कालई का सियान कहो, देवधामी हाथ लमाए, बहुत बढ़े हैं, बहुत बढ़े हैं, बहुत बढ़े हैं, कालई का सियान कहो, देवधामी हाथ लमाए, लोई लोई मारस भरे हैं, तो तक यात खवा, एक पईत खा के देख त्रिपाथी, जनम सफले हैं, एक पैत खाके देख त्रिपाथी जनम सफल होई जाए आए हे होरी रंग धर के परसा के फूल फुलाए पीरा भुलागे अंतस के सुख के रास रचाए गाव सहर मा रंग तरंग भुलाल उड़ी उड़ी जाए जीयत मरत के तीहार ये संगी खुसी हा नाच नचाए महतारी जब मैं आसान के ठेठरी खुर्मी बनाए तो यह थे भाई कौसल साहू लक्ष जी रामानुन त्रिपाठी को ऐसे दिमाग वाले रामानुन त्रिपाठी को मैं मंच पर काद्विपाठी के लिए आमंत्रित करता हूं जोड़दार तालियों से उनका स्वागत किया जाए एक बार मोल की थे त्रिपाठी जी ते हास्व यंग लिख था स्यार कहूं गीत लिखे कर मैं कहें ओसल भाई तोर कहां सुरीली गला मोर कहां फटी बास की गला दोनों गला मिलाक दोगला कईसे होसा मैं दोगला नहीं लिख सकाओं मैं गीत नहीं लिख सकाओं हास्व यंग लिख थाओं गीत वो लिख थे जो प्यार मोहबत कर थे मैं डारेक्ट साधी कर थाओं वाह मैं गीत नहीं लिख सकाऊं तब ओलतें निए शिंगार निखे कर तब मैं कोशिस कर रहे हैं मैं एक हासिव यंके कभी सिंगार कई से लिख थे आपके शामने पेस कर दो बैंदरी जैसे चेहरा तोर तो मलाल लिपश्टिक लगाए ऐसे दीखत हावा स्टूरी जैसे तो में लाल लिपिष्टिक लगाए ऐसे दीकत हवा स्टूरी जैसे मुश्वा खाए उत्तर दक्षी नाखी तो उत्तर दक्षी नाखी तो उन्हों मेच्की जैसे चाल उत्तर दक्षी नाखी तो उन्हों मेच्की जैसे चाल अव कूद कूद के जब चल थसना कहे बुरा हाल 29 राज्य, अलग अलग भाशा, वेश भूशा और रहन सहन, अनेकता में एकता का प्रती, एक भारत, श्रेष्ट भारत, भारत के पश्चिमी छोर परिस्थित गुजरात और पूर्वी आचल में समाया 36 गड़, अलग व्यंजन, अलग रंग और अलग स्वाद, पर पसंद एक और उमंग एक, 36 कड की माती और थाली गुजराती, गुजराती बोली मीठी और व्यंजन गुड का स्वाद ले हुए, गुजराती थाली बदलती है मौसम के साथ, पर नमकीन भी उतनी ही जरूरी, और अब गुजरात की धरोहर पूरे भारत की है स्वाद बहुत बधाई देवा थाओ, चाल लाइन पोली के घिलत हैं आपके सामने, स्वाद भाई, साल में एक तिहार है संगी, खेले रंग गुलाल जी, अव मोर सुआरीन होरी खेले, बचे नहीं कोई गाल जी, साल में एक तिहार है संगी, खेले रंग गुलाल जी, अव मोर सुआरीन होरी खेले, बचे नहीं कोई गाल, अव मोर संग होरी खेले, उपर ले तरी तक नीचे रंगला मेले, फागुन के मस्त महीना संगी, पागुन के मस्त महीना संगी, ऑव महर माहर धनिया के डोली, ता उनमा सर्सो फूली तरह ते जी, फागुन के मस्त महीना संगी अव सबला अतेक सुहा थे जी अव महर महर धनिया के डोली तो उनमा सरसो फूल इतरा थे जी अमरिया के आम हमोरे सबला कतेक भाते जी अव कोई अलिया के कुकु बोली कतका सुगह राते जी कोई अलिया के कुकु बोली कतका सुगह राते जी गली मुहलम तिमकी नंगारा धुनहा अरबर बाजे जी अव फग उन्वा के गीत लगा के समस्ती मा जुम जाते जी नवा बुहुरिया के चुनूर छानर पैरी कतका भाजे जी अव लाल गुलाबी पिवरा हरियर रंगा कतका भावय जी अव लचके कमरिया ओह रेंगे अव मनहा सुगह रागे जी होरी के ये रंगा संगी प्यार के रंग में रंगा जी भाई रामानिंत्र पाठी थे ये हम उनको बहुत बहुत बधाईयां देते हैं अच्छी कविताओं के लिए चलिए अब मैं अगले कभी को बुलाता हूँ उसके पहले दो राइने कभी की याद आती है कि उठा के बॉटल जो हमने पूछा किधर से पहले किधर से पहले हर इक तरब से आवाज आई इधर से पहले कि उठा के बॉटल जो हमने पूछा किधर से पहले किधर से पहले हर इक तरब से आवाज आई इधर से पहले इधर से पहले और उठा के जूते जो हमने पूछा वावी उद्धा के जूते जो हमने पूछा किदर से पहले एक तरफ से आवाज आई इधर से पहले उदर से पहले उदर से पहले आईए मैं आमदित कर रहा हूँ भाई तारिक साहिल जी को कावेपाड के लिए हम दूर दर्शन के 36 गड़ चैनल पर बैठे हुए हैं तभी मेरी अचानक नजर यहाँ पर पड़ी शत्यम शीवम सुन्दर हम आप देख सकते हैं इसमें बहुत बड़ा एक परिवारी कर्थ छुपा हुआ है मैं आप लोगों को बताता हूँ सत्यम बोले तो पती और शीवम बोले तो पतनी टांडाव करने के लिए और सुन्दरम मुननने मुनने बच्चे इस तरीके से इसमें एक परिवार का संद्य चुपा हुआ है हम पारिवारिक मारे में बैठे हुए हैं उनके रंग लगाने की अदा लाजवाब लगती है जै भा मैं इश्क इसकतर होले में लेकिन क्या करूं घरवाली को मेरी आदत हराब लकती यह गोगत todavíaぎग जाता हूं मैं लेकि जब जब बारिश की चर्चा होती है वर्ट सुर्फ इतना है के सावन में वर्षा होती है और होली में मेरी गल परेंड बार्खा होती है अगली स्वागत ते लड़की है। ठीक लड़की है जसे आपने सगाई में दिखलाी थी। और देखिये ससुर जी का जवाब, हलवाई ससुर जी बोले खालिस वही है, फर्स सिर्फ इतना है, आज घर में सजी है, उस दिन ब्यूटी पारलर से आई थी, अगला फर्क देखिये, यहाँ पर मेरे बहुत से नौजवान साथी बैठे हुए है, मैंने यहाँ पर होली के रं पत्नी और प्रेमी का दोनों ही मुस्कुराती है, यहाँ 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 पर पत्नी और प्रेमी का दोनों ही मुस्कुराती है, फर्क सिर्फ इतना है, कि प्रेमी का जब जब मुस्कुराती है, आए हाए दिल की कली खिल खिल जाती है, और पत्नी जब भी मुस्कुराती है, क मैं समय समय पर उसको खुश करता रहता हूँ आखिर Home Ministry है, Home Department उसी के हात में करना परता है कि सफेद लिबास में सफेद लिबास में तुम मुझे Ambulence से नजर आती हो सफेद लिबास में तुम मुझे Ambulence से नजर आती हो फर्क सिर्फ इतना है कि वो घायलों को ले जाती है और तुम घायल करके जाती है वो घायलों को ले जाती है तुम घायल करके जाती है अब एक बार पत्नी ने भी मेरी परिक्षा लेने की कोशिश कर ली बोले मैं हमेसा सफेद लिबास पहनती हूँ और तुम आगल लगा कर जाते हैं मैं अगली तीन आलपीने आपके समख्ष रखूंगा और फिर अपनी वाणी को भी राम दूँगा कि यहाँ पर मैंने पतनी और ट्रेन की तुलना करने की कोशिश की है अब गोर फर्माइएगा किस तरीके से बात जमती है कि यूँ तो पतनी और ट्रेन दोनों ही मेक अप करती है फर्क सिर्फ इतना है कि पतनी मेक अप करने पर लेट होती है और ट्रेन लेट होने पर मेक अप करती है हमारा प्रदेश 36 कर जो कि संपन है अपनी लोग कला, संस्कृती और पारंपरिगीत संगीत से और ये ख़जाना आप तक लाते हैं दूरदशन और आका अश्वानी इस बेश किंती धरोहर को देखिए और सुनिए दूरदशन और आका अश्वानी से साथ सुरों के मिलने से बनता है संगीत मन के भाव को शब्द मिलने से सचता है संगीत दूरदर्शन और आकाश्वाणी को बनाए अपना मीत बहे जहां भक्ति की अविरल धारा सजे जहां लोग गान की परंपरा जहां गुंजे फिल्म में गीत संगीत की मधुरवाणी तो बस देखते रहे दूरदर्शन सुनते रहे आकाश्वाणी आईये राजेज जन राईजी को मैं आमन्तिस करता हूँ कहीं कभी सब मिलन होता है ये बुलाते हैं लोगों को और वहां लेके जाते हैं तो एक सूट केसे पूरा समान लेके जाते हैं मैंने एक दिन से कहा कि सूट केस में यहा यहां कपड़े की जोड़े कपड़े के आ आज भी सूट केस लेका हैं आज भी सूटकेस लेका हैं और मेरे को बोले दित्र पाड़ी तुमको जैकेट चहिए क्या मैंने बोला नहीं चहिए तो नहीं बोले हाँ अगर चहिए तो ले ले ना बस जो मिलेगा उसमें क्या आदा मुझे दे देना तो मतलब यह डबल विजनेस करते हैं ऐसे दिमाग वा आई राजेश जैन राही जी को मैं कावेपार्ट के लिए आमंत्रित करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद दूरदर्सन के तमाम दर्शकों को कवी राजेश जैन राही का रंग भरा नमस्कार होली मस्ति का त्योहार है होली रंगों का त्योहार है और होली हास्से का त्योह हें तुब बात पाराम करता हूं कि होली आसर दे रही तोड़ोगा रुखा ये रंग प्यार का बाट कर मांगो सब की ख्यार और जबावून के महिने में धरा वीवित प्रकार के फूलों से सुरुभित होकर अपने खुस्बू विखेरती है तब कहीं ने कहीं स्रंगार रसका कवी चंचल हो जाता है कि मन बावरा मचल रहा सुन होली के ढोल मन बावरा मचल रहा सुन होली के ढोल रंग प्यार का मैं मलूं पट्टू द दिल के खोल पट्टू दिल के खोल और एक चंचल सा दुखा के तेरे गालों को मुझे छूने की थी चाह आई होली जूमती मिल गई मुझे को राह और एक दुखा और स्वागत स्वागत के अब के होली में मुझे करना है हुडदंग अब के होली में मुझे करना है हुडदंग पता तुम्हारा मिल गया खूब जमेगा रंग एक मुटक उसके बाद एक छोटी से कविता खे रंगों से आज तुझको नहलाना चाहता हूं मैंने पहले कहा लá कि मेरे पर दोनों की किरपा है कि रंगों से आज तुछ को नहलाना चाहता हूं आ तू भी मुझे को लंग दे, लंग जाना चाहता हूं कुछ भी नहीं लुभाता जग सारा मैने देखा बस दिल में तेरे प्रियतम, बस जाना चाहता हूं मगर एक खास से कवी की स्थिती क्या होती है स्वागत है बढ़े बढ़े कवी बढ़े कवी विद्यसों क्यात्रा करते हैं कविता के साथ में मगर मैंने अपनी कविता के चकर में जेल की यात्रा की उसी जेल यात्रा के संस्मरण एक कविता में पिरोकर आप सब के सामने रहा हूं, दो मिनट की छोटी सी कविता है, कि सीधा साधा कभी हूं, दिन भर कविता लिखता रहता हूं, क्या बतलाओं मगर कैसी मुसीबत में फस गया हूं, घरेलो हिंसा के मामले में जेल पहुँच सीधा साधा कभी हूं, दिन भर कविता लिखता रहता हूं, क्या बतलाओं मगर कैसी मुसीबत में फस गया हूं, घरेलो हिंसा के मामले में जेल पहुच गया हूं, यारो ऐसा नहीं है, कि मैंने घर वाली पे हाथ उठाया, या सराथ पिकर घर में उध्धम मचाया, बात बस इतनी है, कि रोज एक नहीं कविता सुनाने पर घर वाली का मुड़ सिरे से उखड़ गया, और बिना किसी से सलाह लिए, उसने मुझ पर घरेलो हिंसा का मुकदम जड़ दिया, दोस्तों, अदारत में जमानत की अर्जी खारिज हो गई है, और इस बिचारे कभी को जेल या तुम पर भी घरेलो हिसा का मुकदम चलाएगा, कुछ दिन जेल में रहोगे, तुम्हारा दिमाग सेंटर में आ जाएगा, और कविता सुनाने का भूत उतर जाएगा, दोस्तों, घर वाली के गुस्से का सिकार हो गया हूँ, जेल पहुंच गया हूँ, जेल पहुंचते ही बोले, संतों के प्रवचन जेल में होते रहते हैं, पहली बार कोई कभी आया है, कोई फड़कती हुई कविता सुनाओ, हमारा दिल भहलाओ, अब जैसे सुरोता वैसी कविता, मैंने कहा स्रीमान, अजीब हमारा लोक्तंत्र है, सीधे साधे आप जैसे बंध हैं, शातीर सार अच्छी है, इतनी अच्छी कविता पर भी तुमें जेल के सजा मिल गई है, कभी हूँ, कभी हूँ, कविता सुनाने का चड़ा हुआ सौक है, मुझको अंदर पहुचाने वाले, मेरी कविता से पीडित, मेरे अपने ही लोग है, मेरे अपने ही लोग है, वाह, वाह, क्या बहुत बढ़ी तक जो इस दोर का संचालन कर रहे थे हमारे आप सब के लाड़ ले कभी स्री जैप्रकास जी तरपाथी को मैं इन दो पंक्तियों के साथ आमंत्रित करना चाहता हूं स्वागत है सिर्ष कभी के रूप में पदम स्री गोपाल दास निरजी की कुछ पंक्तिया है कि अब तो मजभ कोई ऐसा भी चलाया जाए जिसमें इनसान को इनसान बनाया जाए और जिसकी खुस्मु से महग जाए पडोसी का भी घर फूल इस किसम का हर सिम्त खिलाया जाए फूल इस किसम का हर सिम्त खिलाया जाए श्री जया प्रकास्तर पाठी जी धन्यवाद रजश भाई जी कुछ रही ने याद आती कि फायर बिगट आफिस से निकलती लड़की को देख लड़के के मन में कुछ आया उसने फायर बिगट आफिस फोन लगाया कि एक लड़की ने इस दिल में आग लगा दी फायर बिगट की कोई गाड़ी भिजवा दो उधर से जबाब आया यहां तो पूरे आफिस में आग लगी है यहां बात है हो सके तो तुम ही आके बुजा दो चलिए होली का महौल है होली के एक गीत सुनाता हूं स्वागत स्वागत कि आओ खू कुब बढ़ाए प्यार रे होली आई रे होली आई रे भांग की गोली लाई रे होली आई रे भांग की गोली लाई रे आखे कर जाओ अब चार रे चार आखे करने का मतलब चश्मा लगाना भी होता है, आप इधर उधर मत जाएए, आखे कर जाओ, अब चार रे, खोली आई रे, आम तोर पे ब्यंग जब हुन सुनाते हैं, तो बड़े-बड़े अपने जो करणधार बहुत सारे, जो कथित करणधार हैं, उनका नाम लेते ह हैं, लेकिन यहाँ पे मैं उनका नाम नहीं लूँगा, मैं अपने मंचस्त कभियों का ही क्योवल नाम ले रहा हूँ, कि पहले कभी के लिए, कि कहतारिक जी, प्यारे साथी सारे मिलकर आओ, कभी सम्मेलन करवा करके पैसे खूब कमाओ, खुद को समझे चिडिया मार रे, ह होली आई रे, हुद को सम्झे चिडिया मार रे, होली आई रे, अब दूसरे कभी, कि सुगर सलोना सुन्दर मुखळा, अच्छी हैं कद काठी, क्या बात है, कि सुगर सलोना सुन्दर मुखळा, अच्छी हैं कद काठी, भीतर भीतर खाय गुलगुला, रामानंद त्रपा खोलार रे होली आई रे डपके इनकी देखो लार रे होली आई रे और अगले कभी कौसल सोचे सभी सुन्दरी इनको बोले सैया कि कौसल सोचे कौसल साहू लक्ष कि कौसल सोचे सभी सुन्दरी इनको बोले सैया परकिस्मत को देखो सारे बोल रहे हैं भाईया इनके लुटने के आसार रे होली आई रे और राही जी की लीला न्यारी नई जवानी छाई चस्मा पहने ढूण रहे हैं काम वाली बाई इनको पकड़ो थाने दार रे होली आई रे इनको अच्छा सब के उपर सुना दिया अपने को छोड़ दूगा दियो लोग मेरे को काट डालेंगे तो अपने उपर भी कुछ बोलना है कि उपर से हम भी दिखते हैं देखो बड़े सयाने पर अंदर में पोल है कितना उपर वाला जाने कैसे होगा बेडा पार रे होली आई रे और इसी के साथ इनी तालियों के बीच आज का ये होली का कारिकम कविसमेलन जो की दूरदर्शन केंदर रायपूर के द्वारा आयोजित किया था यहीं पर समाप्त होता है आप सभी जो भी दर्शक यहां पर उपस्तित हैं जो भी श्रोता है उन सभी का हम धन्यवाद देते हैं नमस्कार अगले कारिकम में फिर मिलेंगे कारिकम में पर सम्क्राइब देते हैं जो भी जो भी देते प्रहवाद प्रह़ाद दिया सर्वाद कर देजित दिन